UP GDS को लेकर एक काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट अभी अभी जस्ट पब्लिश किया गया है, तो वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर रखिएगा और साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर रखिएगा। इससे क्या होगा, जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगा UP GDS से संबंधित तो आपको सबसे पहले प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। अब चलिए हम बात करते हैं कि यह जो अपडेट आया है यह आपका अपडेट कितना महत्वपूर्ण है, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि छात्रों में काफ़ी ज़्यादा उत्सुकता है। अब देख सकते हैं कि यह जो आपका आया है यह छत्तीसगढ़ का रिजल्ट तो पब्लिश कर ही दिया गया है और केरला का भी चौदह से इक्कीस पोस्ट का रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया है। अब चलिए हम बात करते हैं कि आप लोग का कट ऑफ कितना था। लास्ट में हम बताएंगे, रिजल्ट को लेकर भी काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट है। कट ऑफ को लेकर जो आप लोग के सवाल मन में उठ रहे हैं कि कितना कट ऑफ जाएगा कितना नहीं, उसको लेकर भी मैंने इसको काफ़ी विस्तृत ढंग से अध्ययन किया हूँ, उसके बाद इसको आपके सामने रख रहा हूँ। उससे पहले आपको आगे ले जाने से पहले आप लोगों से एक बड़ा सा रिक्वेस्ट रहेगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन रखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जनरल के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 95% गया है रिजल्ट कट ऑफ। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर आपका 95 और सिक्स नाइन्टी सिक्स के बीच में है तो आपका यहाँ पर कंफर्म है कि आपका सिलेक्शन होगा। अब हम बात करते हैं ई डब्ल्यू एस जनरल की, तो इसका 90.25 आप देख सकते हैं यहाँ पर 90.25 यानी लगभग 90 के आसपास अगर है तो आपका ई डब्ल्यू एस में सिलेक्शन कंफर्म है gds में। और अब हम बात कर लेते हैं एस टी और एस सी की, तो इनका कितना गया है तो इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। एस सी का आपका 86 जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर चला जाएगा आपका एस टी का यहाँ पर ऑलमोस्ट जाएगा 80% के ऑलमोस्ट यहाँ जाएगा एस टी का। तो ये तो आप लोग का कंफर्म हो गया कि इतना कटअप आएगा तो आप लोग का सिलेक्शन कंफर्म मानी जाएगी। और अब रह गया आप लोग का सबसे ज़्यादा उत्सुकता है कि ओबीसी का कितना जाएगा कट ऑफ, तो ओबीसी का भी काफ़ी यहाँ पर बेहतरीन आप लोगों के जो प्रिडिक्शन है उसी के बेस पर गया है यहाँ पर कट ऑफ, लगभग यहाँ पर 87 से लेकर 88 तक जाएगा ओबीसी का कट ऑफ। तो अगर इतना है तो आपका कंफर्म है सिलेक्शन, आई होप that. और अब आप लोग के मन में उठ रहा है सवाल कि कब रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा, तो रिजल्ट आप लोगों का संभावना यह व्यक्त की जा रहा है कि रिजल्ट आपका 15 दिसंबर को पब्लिश कर दिया जाएगा। तो उम्मीद आप लोग रखिए, यह आपका ऑफिशियल नोटिस है, तो 15 दिसंबर को आप लोग का रिजल्ट का पब्लिकेशन डेट है, तो 15 दिसंबर को आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा, यह आपका 100% कन्फर्म है।